आपको सबको नमस्कार कैसे हैं आप सब लोग मुझे भी करोना हो गया था और लगबग साथ आठ दिन में होम आईसोलेशन में रहा आप सबकी खुब दुआएं मिली आपका खुब आशिरवाद मिला आपकी सबकी शुब कामनाई आ रही थी उसके लिए आप सबका बहुत बहुत शुकरिया तहीं दिल से शुकरिया मुझे लगबग दो दिन बुखार रहा उसके बाद मैं ठीक था लगातार लेकिन जो कोविड के प्रोटोकॉल हैं उसके हिसाब से मैं साथ आठ दिन होम आईसोलेशन में रहा अब मैं वापस आप सब की सेवा में हाजिर हूँ आप सब लोगों के शुबकावनों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया लेकिन दिल्ली में जो करोना की रफ़तार बहुत ज़्यादा तेजी से बढ़ रही है उसको लेके मैं हमेशा से चिंतित था हलांकि मैं होम आईसोलेशन में था लेकिन फोन के उपर में लगातार अपने सभी ऑफिसर से चीफ सेक्रेटरी साब से हेल्थ मिनिस्टर से सबसे लगातार संपर्क में था जो जो इंतिजाम किये जा रहे हैं और जिस तरह से करोना की स्पीड बढ़ रही है उसके उपर में नजर रखे हुए था दिल्ली के अंदर जो करोना की पूरे देश में करोना बहुत तेजी से बढ़ रहा है दिल्ली में भी बहुत तेजी से बढ़ रहा है रफतार बहुत जादा तेज है मैं देख रहा था कि कल वाला जो हेल्थ बुलिटन था उसमें लगबग 20,000 के करीब केसे आए थे और आज शाम को जो हेल्थ बुलिटन आएगा उसमें लगबग 22,000 केसे पिछले 24 घंटे के 22,000 केसे आएंगे तो डेली बहुत तेजी से केसे बढ़ रहे हैं जिसको जो एक चिंटा का विशय तो है लेकिन जैसे मैंने पहले भी बोला था घबराने की बात नहीं है जब मैं बोल रहा हूं घबराने की बात नहीं है तो मैं सारा डेटा एनलाइज करके बोल रहा हूं पिछली जो वेव आई थी अप्रेल मई में उसमें 7 माई को इतने ही डेली केसे आते थे 20,000 के करीब जैसे अभी 20,000 केसे आये कल 20,000 केसे पर डेली केसे आये 7 माई को भी 20,000 केसे आये थे पिछली वेव में लेकिन 7 माई को 341 मौते हुई थी 341 मौते लेकिन कल जब 20,000 केसे आये थे तो 7 मौत हुई है एक भी नहीं होनी चाहिए लेकिन कंपेरिजन में केवल 7 मौत हुई है 7 माई को जब 20,000 केसे आये थे तो लगबग 20,000 बेड्स दिल्ली में भरे हुए थे लेकिन कल जब 20,000 के सजाने हैं तो लगबग 15,000 बेड केवल दिल्ली में भरे हुए हैं तो उस तरह से इस वेव के दौरान डेथ भी काफी कम हो रही है और लोगों को अस्पताल जाने के भी काफी कम ज़रूरत पड़ रही है यह डेटा मैंने आपको इसलिए नहीं बताया कि इसलिए अब हम मास्क पहनना बंद कर देंगे और गैर जिम्मेदार हो जाएंगे ये लिटा मैंने आपको इसलिए बताया है कि पैनिक करने की कोई जरूरत नहीं है, घबराने की कोई जरूरत नहीं है, डरने की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन जिम्मेदारी के साथ काम लेने की जरूरत है, जो मैं बार-बार बोल रहा हूँ, कि मास्क पहनना सबसे जरूरी है मास्क पहनना सबसे जरूरी है कई लोग मेरे से प्रश्न पूछ रहे हैं लॉकडाउन लगेगा हम लॉकडाउन नहीं लगाना चाहते है लॉकडाउन नहीं लगेगा अगर आप मास्क पहनोगे तो मास्क पहन के घर से बाहर निकलो मास्क पहन के चारो तरफ गूमों, अगर जरूर ना पड़े तो घर से बाहर ना ही निकलो अभी थोड़े दिन, कोई जरूरी नहीं है, लेकिन मास्क पहनना बहुत जरूरी है, सोशल डिस्टेंसिंग बहुत जरूरी है, हम लॉकडाउन नहीं लगाना चाहते हैं, फिलहार ल रिस्ट्रिक्शन्स हम लोग लगाएं, ताकि लोगों के रोजी रोटी चलती रहे, लोगों के रोजगार चलते रहें, अलजी साब और मैं दोनों मिलके पूरी सिच्वेशन को लगातार हम लोग नज़र रखे हुए हैं, कल हमारी डीडीमे के दुबारा मीटिंग है, उस म में एक्सपर्ट्स के साथ फिर से हम रिव्यू करेंगे सिच्वेशन को कि क्या और करने की जरूरत है नहीं है, केंद्र सरकार से लगातार हम लोग संपर्क में हैं, केंद्र सरकार से भी हमें पूरा सहयोग मिल रहा है, तो सब लोग मिलके, मैं, L.G. साब, हमारे सारे ओफि करोना की इतनी खतरनाक लहर थी जो अपरेल वाली थी, उसको हमने पार पालिया, तो इस लहर को भी हम लोग पार पालेंगे, चिंता करने की जरूरत नहीं है, लेकिन जिम्मेदारी के साथ काम करने की जरूरत है, और जिन जिन लोगों ने वैक्सिन नहीं लगवाया, प्ली कम माइल्ड करोना होगा, आपकी जान को खत्रा नहीं होगा, आपको अस्पताल हो सकता, जाने की जरूरत ना पढ़े, नमस्कान.